दोस्तों जस्ट अभी कुछ देर पहले वेदांता लिमिटेड की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। कंपनी ने यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर को Board Meeting ऑर्गेनाइज कर दी है और इसके साथ इस वीडियो के अंदर तीन डिविडेंड स्टॉक्स को भी कवर करने जा रहा हूं। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों सबसे पहले वेदांता लिमिटेड की बात कर लेते हैं, उसके बाद में हम लोग जो है तीन डिविडेंड अनाउंसमेंट्स को कवर करेंगे। तो आज कुछ देर पहले जो है वेदांता लिमिटेड की तरफ से काफी बड़ा अनाउंसमेंट आ चुका है। कंपनी ने यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर को Board Meeting ऑर्गेनाइज कर दी है और बताया जा रहा है कि कंपनी इस Board Meeting के अंदर एक काफी बड़ा डिसीजन लेने वाली है। अगर और डिटेल में बताऊं तो आज सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर को संडे के दिन वेदांता लिमिटेड की तरफ से अनाउंसमेंट निकल के आया है कि यहाँ पे डायरेक्टर्स ने जो है कंपनी के ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर को Board Meeting ऑर्गेनाइज कर दी है। एंड इस Board Meeting का जो मेन पर्पस रहने वाला है वो ये है कि कंपनी जो है यहाँ पे नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स को इशू करेगी प्राइवेट प्लेसमेंट बेसिस के ऊपर में। अब क्या होता है ये और डिटेल में आपको समझा देता हूं। बेसिकली कंपनी एक रीफाइनेंसिंग का तरीका अपना रही है। अगर काफी ज्यादा सिंपली आपको समझाऊं तो कंपनी एक जगह से लोन लेके अपने दूसरे लोन्स को क्लियर करना चाह रही है। मतलब कंपनी यहाँ पे नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स को इशू करेगी जिसके अगेंस्ट में कंपनी यहाँ पे पैसा उठाएगी एंड उस पैसे से जो है अपने पुराने लोन्स को यहाँ पे क्लियर ऑफ करेगी। अगर और डिटेल में बताऊं तो कंपनी ने क्लियरली कहा ये एक नॉर्मल रूट है किसी भी बिजनेस के लिए, एक ऑर्डिनरी कोर्स है रीफाइनेंसिंग का। एंड यहाँ पे कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज के जरिए एक अपडेट निकल के आया है जिसके तहत वेदांता लिमिटेड की जो पेरेंट कंपनी है वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड, तो यहाँ पे वेदांता रिसोर्सेज को जो है 2025 तक, 2025 तक जो है टू बिलियन डॉलर के जो है बॉन्ड्स का रीपेमेंट करना है। कंपनी ने ऑलरेडी टू बिलियन डॉलर्स उठा रखे हैं बॉन्ड्स को इशू करके जिनकी एक्सपायरी 2025 के अंदर में, एंड कंपनी को ये टू बिलियन डॉलर का जो अमाउंट है 2025 तक रिटर्न करना है बॉन्ड होल्डर्स को। और इसके साथ ये भी बताया जा रहा है जो अगला फाइनेंशियल ईयर है उसके अंदर वेदांता रिसोर्सेज को 3.6 बिलियन डॉलर का एक डेट का रीपेमेंट करना है जो कि काफी बड़ा पेमेंट है। एंड बट ऑब्वियसली बात है कंपनी के पास इतने ज्यादा फंड्स मौजूद नहीं है कि कंपनी इसका रीपेमेंट इजीली कर पाए, इसलिए कंपनी यहाँ पे रीफाइनेंसिंग का जरिया उठा रही है। कंपनी यहाँ पे डिबेंचर्स इशू करेगी, साथ ही साथ में थोड़ी बहुत जगहों से लोन लेगी, सारा पैसा कलेक्ट करके नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर तक 3.6 बिलियन डॉलर का जो डेट है यानी कि लोन है इसका रीपेमेंट कंपनी करने वाली है। अब ये काफी बड़ी अपडेट है, इसलिए मंडे के दिन में डेफिनेटली आपको वेदांता लिमिटेड के स्टॉक के ऊपर में नजर बना के रखनी चाहिए। और ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर को यहाँ पे Board Meeting के अंदर जो भी बड़ी अपडेट्स आएंगी मैं आप लोगों के साथ में सबसे पहले शेयर कर दूंगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं डिविडेंड अनाउंसमेंट्स की। तो पहली कंपनी का नाम है चमनलाल सेटिया। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 202 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का और इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है सैमकर्क पिस्टन्स लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 151 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है टू पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर की होने वाली है। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है भारत भूषण फाइनेंस। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस सिर्फ थर्टी रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट सिक्स जीरो रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर की होने वाली है। अब अगर आपको इनमें से किसी भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इनके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इन स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही तीन डिविडेंड अनाउंसमेंट्स थी और साथ ही साथ में वेदांता लिमिटेड की बड़ी अपडेट थी जो मेरे को आप लोगों के साथ में शेयर करनी थी। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.